हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे YouTube channel और Facebook page पर अगर आप मुझे देख पा रहे हैं तो वहां भी हम आपका स्वागत करते हैं। बाबर आजम पर हमेशा तनकीद करने वाले, एजेंडा चलाने वाले Shoaib Jatt भी उनके फैन हो गए। हालांकि Shoaib Jatt को मैं बाबर आजम की बेगम करार देता हूं क्योंकि उनसे डिमांड काफी ज्यादा करते रहते हैं। आज जब बाबर आजम की टीम क्वालिफायर टू से बाहर हो गई, मतलब फाइनल की रेस से बाहर हो गई, क्वालिफायर टू में जो है हार का सामना करना पड़ा लाहौर कलंदर से, तो Shoaib Jatt ने तारीफ की है अपने ट्विटर अकाउंट पर। क्या कुछ लिखा है इसके बारे में हम आपको बताते हैं। उन्होंने कहा है कि बिना किसी शक के बीते कुछ मैचों में बाबर आजम ने ना सिर्फ अच्छी बल्लेबाजी की है with a good strike rate, बल्कि उनकी कप्तानी में भी काफी ज्यादा सुधार आया है। मैं हमेशा बाबर आजम की उन पहलुओं पर, उन कमजोरियों पर जो है मैं तनकीद करता हूं जिसमें सुधार की गुंजाइश हो सकती है, लेकिन इसके बदले मुझे काफी ज्यादा लोगों से हेट मिलता है, नफरत मिलता है। Well done Babar Azam. अब इस पर क्या कुछ कहना है आप सभी को? क्या ये ऊपर ऊपर बोल रहा है या सच में ये दिल से बोल रहा है? कहना बड़ा कठिन है क्योंकि एक ट्वीट के बाद, अच्छा ट्वीट के बाद Shoaib Jatt को अक्सर हमने देखा है कि फिर वो एजेंडे उसी पर वापस आ जाते हैं। मुझे ये लगता है ना कि अंदर से ये बाबर आजम का फैन है, लेकिन ऊपर ऊपर जो है ना सोशल मीडिया पे दिखाने के लिए बस ये नौटंकी करता रहता है। खैर, बाबर आजम के लिए ये साल शानदार रहा है। अभी तक में पीएसएल 522 रन बनाए और हनीफ मोहम्मद कैप भी इन्होंने जीत लिया। और देखते हैं कि आगे इनके लिए पूरा साल 2023 जो है ये कैसा जाता है। शायद अच्छा ही जाए क्योंकि पिछले साल बल्लेबाजी में इन्हें क्रिकेटर ऑफ the year का अवार्ड मिला था। बहुत शानदार तीनों फॉर्मेट में इन्होंने बल्लेबाजी भी की थी और अपनी टीम को मैचेस भी जिताया था। तो होप्स हो कि इसी तरीके से प्रदर्शन करते रहे बाबर आजम और जो इनके हेटर्स हो वो इसी तरीके से बाबर आजम के फैन बनते जाए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।